जरा सोचो बीच हाईवे में तुम्हारी गाड़ी की ब्रेक्स फेल हो जाएं और पुलीस को लगे के तुम चलान से बचने के लिए गाड़ी भगा रहे हो कुछ ऐसा ही होता है इन लोगों के साथ कहानी की शुरवात में हम टॉम नाम के एक प्लास्टिक सर्जन को देखते हैं जिसकी वाइफ चूलिया तीसरी बार प्रेगनेंट थी उनके पहले से लाइसन और नोई नाम के दो बच्चे थे पूरा परिवार दो हफ्तों के लिए ट्रिप पर जाने वाला था लेकिन उसी वक्त किसी ने दर्वाजे की घंटी बजा दी दर्वाजे पर बच्चों का दादा बेन था जो खुद भी उनके साथ इस ट्रिप पर जाना चाता है हलाकि टॉम को इससे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जूलिया को बेन बिलकुल पसंद नहीं था क्योंकि वो हमेशा कुछ ना कुछ तोड़ता फोड़ता रहता था उसका दिल साफ था लेकिन वो हमेशा गलत समय पर गलत जगह पहुंच जाता लेकिन अब तो टॉम और जूलिया वैसे भी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि बच्चों ने बेन को देख लिया था जो उससे बहुत प्यार करते थे उन्होंने सामान पैक किया और नीचे जाने लगे रास्ते में उनका पडोसी हुआन जूलिया पर लाइन मारने लगा लेकिन जूलिया ने उसे अंदेखा कर दिया अब पूरा परिवार टॉम की चम चमाती नहीं कार मेडिूसा में बैठ गया ये बहुत हाई टेकनोलोजी वाली कार थी जिसके सारे फीचर तो टॉम को भी नहीं पता थे उसने सोचा कि ट्रिप के दौरां तो उसे गाड़ी की समझ आ ही जाएगी अचानक से नोई को याद आया कि उसकी टॉय गन तो घर पर ही चूट गई है और दूसरी तरफ बैन को भी हलका होना था इसलिए दोनों दादा पोता फिर से उपर गए बैन ने गलती से टॉयलेट पेपर्स टॉयलेट में ही गिरा दिये उसने उन्हें नीचे दबाने की कुशिश की लेकिन इसी चक्कर में टॉयलेट से पानी ओवर्फलो होकर बाहर गिरने लगा बैन उसे ऐसे ही छोड़ कर बाहर आ गया लेकिन तभी उसके बेटे ने उस पर नकली गोली चला दी क्योंकि उसे लगा था कि घर में चोर गुसाया है इसके बाद उसे अपनी पेशेंट सिसीलिया का कॉल आया जिसने होट बड़े करने वाली सरजरी करवाई थी उसके होटों में जलन हो रही थी लेकिन टॉम ने कहा कि ऐसा होना आम बात है इसके बाद सब गाड़ी में आराम से बैट गए मानो कुछ हुआ ही नहीं ट्रिप शुरू हो गई और बेन ने तुरंट जूलिया को गुसा दिलाना शुरू कर दिया एक घंटे बाद बच्चों को भूख लगी तो वो स्नैक्स लेने रुक गए वही बेन को नीले बालों वाली एक लड़की मिली जिसका नाम मेलेडी है मेलेडी ने कहा कि उसकी मा उसका सामान लेकर गाड़ी में चली गई और उसे यहीं भूल गई बेन उसकी मदद के लिए राजी हो गया लेकिन वो जानता था कि जूलिया किसी अंजान लड़की को कार में नहीं आने देगी इसलिए बेन ने उसे सीट के नीचे चिपा दिया इसके बाद गाड़ी का शीशा साफ करते हुए उसने अचानक से वाईपर ही तोड डाला लेकिन बेन ने उसे चुप चप वहीं चिपका दिया ताकि किसी को पता न चले सफर फिर से शुरू हुआ और बेन होने वाले बच्चे के लिए अजीव हो गरीब नाम बताने लगा जिससे जूलिया का पारा धीरे धीरे उपर जा रहा था टॉम ने उसे चुप होने का इशारा भी किया लेकिन वो कहा सुनने वाला था जूलिया ने गुस्से में उसे चेप कह दिया क्योंकि जब जब उन्होंने बच्चे के लिए ट्राइ किया तब तब बेन भी वहीं मौजूद था इसी वहस में कार के नीचे का डिजिटल कंट्रोल बॉक्स खराब हो गया जूलिया ने जिद की कि वो घर लोटना चाहती है लेकिन जब टॉम ने ब्रेक लगाई तो ब्रेक लगी ही नहीं वो घबरा कर आगे बढ़ने लगा क्योंकि अब तो वो गेर भी नहीं बदल पा रहा था हाईवे पर दो बार वो गाड़ियों से टकराते टकराते बचे जूलिया ने पूछा कि दिक्कत क्या है जिस पर टॉम ने जवाब दिया कि ब्रेक्स फेल हो गए है ये जूनकर जूलिया को लगा ये तो ऐसे ही मजाग कर रहा है सच में थोड़ी ब्रेक्स फेल होई होगी बेन ने भी फालतू के आइडियास देने शुरू कर दिये जिसका कोई फायदा नहीं हुआ अब वो लोग भस चुके थे उधर मेलेडी भी परेशान होकर बेन से पूछने लगी कि अंकल कितना टाइम और लगेगा नोई उसे देखकर चौंक गया और अपनी मा को बता दिया अचानक अंजान लड़की को देखकर सभी शौक हो गए और उनका एक्सिडेंट होते होते बचा अब तो बेन ने हद ही कर दी थी बच्चे घपराए ना इसलिए जूलिया ने उन्हें गाना गाने को कहा अचानक वो एक बाइक से टकराने वाले थे और मीठे गाने चीक में बदल गए टॉम ने तंग आकर जूलिया से कहा कि कार के डीलर को कॉल करे डीलर किसी और परिवार को सेम गाड़ी बेच रहा था जब टॉम ने उसे समझाना चाहा कि गाड़ी नहीं रुक रही तो उसने बड़े आराम से कह दिया ब्रेक लगा ले भाई गाड़ी अपने आप रुक जाएगी कैसे लोग है उधर मेलेडी को अपनी मा की गाड़ी दिख गई वो चिला कर उसे पुकारने लगी लेकिन उसकी मा को कुछ सुनाई नहीं दिया अचानक उसने नकली गन चीन कर टॉम के सर पर रख दी उसे लग रहा था कि ये लोग उसे किडनाप करके ले जा रहे हैं बाकियोंने उसे शांत करने की कोशिश की लेकिन उसने टॉम पर गोली चला दी जिससे वो बाल बाल बचा बैन ने उसकी नाक पर जोरदार गुसंड दिया और गन वापस चीन ली पागल सी एक गुसंड पढ़ने के बाद मैलेडी के भी समझ में आ गया कि शायद ये लोग जूट तो नहीं बोल रहे है इसी हड़बडी में गाड़ी टॉम के कंट्रोल से बाहर हो गई और उन्होंने किसी और की गाड़ी का दर्वाजा तोड डाला उस कार का मालिक जैकी बेहत गुस्से वाला था उसने भी फूल स्पीड में टॉम का पीछा शुरू कर दिया ताकि अपने नुकसान के पैसे ले सके तब ही दो ट्राफिक पुलीस वालों ने टॉम की गाड़ी को स्पीड लिमिट से तेज जाते देख लिया एक पुलीस वाला टॉम के पीछे चल पड़ा तो दूसरा जैकी के उधर गाड़ी में बेन और जूलिया एक दूसरे की सीट पर आ गए जैसे ही बेन ब्रेक्स ठीक करने नीचे जुका पुलीस वाला साइड में आ गया और उनकी अजीवो गरीब हरकते देखकर परिशान हो गया टॉम ने उसे बताया भी कि उनकी ब्रेक फेल हो गई है लेकिन पुलीस वाले ने लाखो बार ये कहानी सुन रखी थी जूलिया ने एक नक्षे के पीछे हेल्प लिखकर ओफिसर को दिखाना चाहा लेकिन वो कागज उड़कर ओफिसर के मूँ पर ही चिपक गया वहाँ से हटकर वो नक्षा जैकी के शीशे पर जा चिपका जिसकी वज़े से उसे गाड़ी रोकनी पड़ी तब ही दूसरे पुलिस ओफिसर ने उसे पकड़ लिया लेकिन जैकी उसे चक्मा दे कर फिर से टॉम का पीछा करने लगा उधर ट्राफिक पुलीस की हेड को भी इस हंगामे की खबर पहुँची लेकिन उसे भी लगा कि टॉम चलान नकटवाने के लिए जूट बोल रहा है अखिरकार उनकी गाड़ी एक क्रॉस पॉडर चेक्पॉइंट पर पहुँची टॉम ने कई बार गाड़ी इधर उधर हिला कर अक्सिडेंट होने से रोका अब तो ट्राफिक पुलीस की हेड को भी लगा कि मामला सीरियस है उसने कार और उसके मालिक की चांच के ओडर्स दे दिये उनका पीछा करते करते जैकी भी बॉटर क्रॉस कर गया ये बंदा अपने पैसे लेके ही मानेगा टॉम ने विंडशील्ट पर स्प्रे चला दिया लेकिन तभी बेन की महरबानी से वाइपर तूट कर नीचे गिर गया बेन एक कपड़ा लेकर सन रूफ से पानी साफ करने पहुँच गया उसकी तो जान जाने ही वाली थी इसके बाद बेन ने खतरों का खिलाडी बन के शीशे को साफ किया इसी मुसीबत में सिसीलिया का फिर से कॉल आ गया उसका चेहरा और होट गुबारी की तरह भूल चुके थे टॉम ने ऐसे ही कोई नकलीन उसका बता कर अपनी जान चुड़ाई अब वो दो घंटे से लगातार गाड़ी चला रहा था जिस वज़े से उसके कंधे दर्द करने लगे थे बहुत मिन्नते करने के बाद बेन उसकी जगा पर आकर गाड़ी चलाने लगा उधर शोरूम में डीलर ने नए परिवार को गाड़ी में बैठा दिया अंदर बैठे लोगों ने तो उल्टियां करने चुरू कर दी उधर पुलीस ने पता लगाया कि टॉम की कार कुछ रात पहले भी तेज स्पीड में पकड़ी गई थी उस वक्त बेन एक लड़की के साथ गाड़ी चला रहा था इसे देखते ही ऑफिसर को पूरा यकीन हो गया कि ये लोग जूट बोल रहे हैं ऑफिसर ने अपनी बंदू टॉम की तरफ तान दी खुद को सच्चा साबित करने के लिए जूलिया गाड़ी का दर्वाजा खोल कर अपना पेट दिखाने लगी इसके बाद ट्राफिक पुलीस ने हाइवे से सभी गाड़ीयों को हटवाने का ओडर दिया दो ओफिसर्स काड़ी के आगे चल रहे थे ताकि वो किसी से टकराए ना कुछ तेर बाद जूलिया को उनके पडोसी हुआन का कॉल आया जिसने कहा कि उनका पूरा फ्लैट पानी से भर चुका है क्योंकि उसका फ्लैट उनके ठीक नीचे वाला था तो पानी अब उसकी छट से भी लीक कर रहा है जादा चिंता तो उसे जूलिया की पेंटिंग्स की थी जो उसने खुद बनाई थी तभी टॉम ने जूलिया से फोन ले लिया लेकिन हुआन बोलता ही रहा कि उसे जूलिया के साथ और वक्त बिताना होगा ताकि वो और पेंटिंग्स बना सके गुस्से से भर कर टॉम ने फोन ही बाहर फैंक दिया और जूलिया से पूछा कि आखिर ये सब चल क्या रहा है ये साफ हो चुका था कि जूलिया का हुआन के साथ चकर चल रहा है जबकि जूलिया ने जवाब दिया कि ये तो एक साल पुरानी बात है अब तो मैं उससे बात भी नहीं करती लेकिन टॉम के दिल कोई इस बात से कोई शांती नहीं मिली तभी जूलिया कहने लगी कि वो भी टॉम की सेक्रेटरी के साथ उसके अफेर के बारे में जानती है फिर उन्होंने फैसला किया कि अपने अपने चक्कर को घर में जाके ही सुल्टाएंगे तभी बेंक का एक बार फिर से जोरदार प्रेशर बन गया तो हलका होने के लिए उसे एक लिफाफा दिया गया उस लिफाफे को उन्होंने खिड़की से बाहर फैंक दिया जो सीधा जाकर जैकी के मुझ पर लगा ये बंदा फिर भी नहीं रुका और सर पर बाल्टी डालके उनका पीछा करने लगा अब एक आखरी तरकीब लगा कर टॉम ने एक्सलरेटर दबा दिया ताकि गाड़ी और तेज चले और पेटरोल जल्दी खतम हो जाए सब आख बंद करके गाड़ी के तेज होने का इंतजार करते रहे लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं क्योंकि उसका गैस पैडल भी तूट चुका था कुछ ठीक भी है इस गाड़ी में डीलर को गालियां बकते हुए टॉम ने गैस पैडल भी खिटकी से बाहर भैंक दिया जो पुलीस वाले को लगते लगते बचा लेकिन उस पेचारे की बाइक क्रैश हो गई तभी दोनों पुलीस वालों को कहीं से सिसीलिया की गाड़ी मिल गई जिसमें वो लोग फिर से टॉम के पीछे हो लिये उधर जैकी उनकी गाड़ी तक पहुँच गया और नुकसान के पैसे मांगने लगा लेकिन नोई ने अपनी नकली बंदू की मदद से उसे रास्ते से हटा दिया अब उनकी गाड़ी की खबर टीवी तक फैल चुकी थी और आदे घंटे में उनका क्रैश एक ट्राफिक जाम से होने वाला था पुलीस ने अपनी कार को उनकी कार के आगे फसा कर रोकना चाहा लेकिन बात नहीं बनी आखिरकार उन्होंने बच्चों को खिडकी के जरीए दूसरी गाड़ी में शिफ्ट करने का फैसला किया ये बहुत खतरनाक था लेकिन अब कोई चारा भी तो नहीं था आखिरकार सारे बच्चे सही सलामत पुलीस की गाड़ी में पहुँच गए जब मेलेडी की बारी आई तो बेन कहने लगा अरे दीदी जाता जाता ये तो बता दो कि मेलेडी इतनी चॉकलेटी क्यों होती है इसी चक्कर में वो कंट्रोल खो बैठा और मेलेडी दो गाड़ीों के बीच में लटक गई बड़ी मुश्किल से गाड़ी संबली और मेलेडी की जान बची वरना अभी नीचे गिर के चॉकलेटी हो जाती है टॉम जूलिया और बेन खिडकी में पूरे नहीं आ सकते थे और ट्राफिक जाम आने में बस पाँच ही मिनट बचे थे अचानक कहीं से एक पुलीस हेलिकॉप्टर उनकी मदद के लिए आ गया जब वो जूलिया को संडूफ से निकाल कर हारनेस से बांद कर ले जाने लगे तो उसने चला कर अपने पती से कहा कि वो उससे बहुत प्यार करती है हो सकता था कि अब वो शायद कभी ना मिले तब जाकर उन्हें असास हुआ कि वो दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते है अंत में वो हेलिकॉप्टर तक पहाच गई और अब गाड़ी में सिर्फ बेन और टॉम ही बचे थे कुछ ही पलो में उनका क्रैश होने वाला था लेकिन अचानक से हेलिकॉप्टर ने पूरी गाड़ी को ही उपर खीच कर उनकी जान बचा ली लेकिन ये गाड़ी इतनी रद्दी थी कि इसकी चट भी तूट गई और नीचे का हिस्सा सीधा जमीन पर आगिरा लेकिन खुश किस्मती से टॉम और बेन सही सलामत लैंड हो गए दूसरी तरफ जूलिया की डिलिवरी का भी समय आ गया और उसे जल्दी से हॉस्पिटल पहुँचाया गया आखरी सीन में उनका तीसरा बच्चा भी पैदा हो गया और उसके बाद पूरा परिवार अपने घर जाने के लिए लिफ्ट में गया लेकिन तभी लिफ्ट भी अचानक से रुख गई और वो सारे एक बार फिर से फस गए तो आज कमेंट्स में ये जरूर बताना के तुम्हारी ड्रीम कार कौन सी है मिलते हैं अगली वीडियो में